साथियों, आप 2014 से पहले की उस स्थिति को भी जरा याद कीजिए, जब एक साथ दो बड़े आयोजन करने में सरकार के हाथ पांव फूल जाते थे। 2009 में और 2014 में तो कांग्रेस सरकार लोकसभा का चुनाव और आईपीएल तक एक साथ नहीं करा पाई थी। अब उस दौर से आगे बढ़कर आज की स्थिति देखिए। बीते पांच वर्षों में इन धमाकों पर लगाम लगाने में हमारे वीर सुरक्षाकर्मी कामयाब हुए हैं। आज देश के 130 करोड़ लोग लोकतंत्र का पर्व मना रहे हैं। साथ ही करोड़ों साथी आईपीएल का आनंद भी अपने ही शहरों में ले रहे हैं। इसी दौरान देश के लोगों ने चैत्र नवरात्रि भी मनाई, हनुमान जयंती भी मनाई, ईस्टर भी मनाया और अब धूमधाम से रमजान भी मनाया जा रहा है। इसी बीच में देश ने खतरनाक फोनी चक्रवात भी, उसका भी डटकर मुकाबला किया है। और मैं फिर कहूंगा कि ये सब चुनाव और मतदान के बीच हो रहा है। ये सारे कार्य एक साथ होना भारत के सामर्थ्य को दिखाता है। आज जो सरकार है उसकी इच्छा शक्ति को दिखाता है। इसी इच्छा शक्ति की वजह से तमाम आतंकी हमलों के गुनहगार मसूद अजहर को संयुक्त राष्ट्र ने अंतर्राष्ट्रीय आतंकी घोषित किया है। पहले जो पहले जो नामुमकिन लगता था, अब वो मुमकिन हुआ है। साथियों, नया हिन्दुस्तान अब अपनी समस्याओं के लिए कहीं जाकर गिड़गिड़ाता नहीं है। नया हिन्दुस्तान जानता है कि आतंकी हमलों का खतरा अभी टला नहीं है, लेकिन वो आश्वस्त है क्योंकि नया हिन्दुस्तान अब आतंकियों को घर में घुसकर मारता है।
घर में घुसकर मारना चाहिए कि नहीं मारना चाहिए? घर में घुसकर मारना चाहिए कि नहीं मारना चाहिए? घर में घुसकर मारना चाहिए कि नहीं मारना चाहिए? नया हिन्दुस्तान किसी को छेड़ता नहीं है, लेकिन छेड़ने वालों को छोड़ता भी नहीं है।